Hello students, welcome to channel सब कुछ नो। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास एट मैथ का चैप्टर 16, जो कि संभावनाओं की सांख्यिकी, जिसको संभावना या प्रायिकता कहते हैं, चैप्टर का नाम है। तो इसमें आप लोग पहले इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन जानेंगे और फिर एक्सरसाइज 16 ए को भी आप लोग पढ़ेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर बैठे ऑनलाइन आसानी से पढ़ाई कर सकें। तो देखिए, चैप्टर है 16, संभावना। संभावना को ही प्रायिकता भी कहते हैं। जैसे मान लीजिए कोई स्टूडेंट है, वो एग्जाम उसने दे दिया है, तो स्टूडेंट एग्जाम देने के बाद आकर कहता है कि हमने इतने नंबर का क्वेश्चन कर लिया है और मेरे पास होने की संभावना 50% है या 70% है, ऐसे। तो यही मतलब संभावना हमेशा बराबर रहता है, पास होने का और फेल होने का दो ही चीज उसमें हो सकता है, तो दोनों का संभावना बराबर है। संभावना का को ही मैथ में सांख्यिकी, जो संभावनाओं की सांख्यिकी मैथ है, उसमें प्रायिकता नाम दिया गया है। प्रायिकता का मतलब समझ जाएंगे संभावना। जैसे मान लीजिए क्रिकेट मैच में आप लोग देखते हैं कि सिक्का उछाला जाता है, जिसको टॉस करना कहते हैं। तो जो टॉस होता है उसमें हेड और टेल दो चीज होते हैं। जो जैसे मान लीजिए जो सिक्का है, सिक्का में एक तरफ हेड होता है, दूसरे तरफ टेल होता है। तो जब सिक्का उछाला जाता है तो हेड और टेल के आने की संभावना, मतलब ऊपर आने की संभावना समान होती है। अब हेड भी आ सकता है या टेल भी आ सकता है। <coughs> देखिए, हेड को हम लोग हिंदी में चित भी कहेंगे मैथ में, जब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो, और टेल को हम लोग पट भी कहेंगे, या हेड को हम लोग शीर्ष कहेंगे और इसको टेल को पूंछ कहेंगे। तो ये सब यही नाम हुआ। हेड मतलब शीर्ष, टेल मतलब पूंछ या चित या पट, ये सारा नाम एक ही हुआ। हेड भी, चित भी, शीर्ष भी, तीनों एक का नाम, टेल, पट, पूंछ एक का नाम। तो ऐसे क्वेश्चन जब सॉल्व आप लोग करेंगे तो ये नाम आएंगे। तो देखिए, जब भी सिक्का उछाला जाता है तो सिक्का के ऊपर आने की, सिक्के में जो ऊपर का भाग है ऊपर आने की प्रायिकता समान होती है। प्रायिकता मतलब संभावना, या तो हेड आ सकता है या तो टेल। क्वेश्चन सॉल्व करने में हेड को एच से, टेल को टी से दिखाया जाएगा। एच लिखा होगा तो आप लोग समझ जाएंगे हेड, टी लिखा होगा तो समझ जाएंगे टेल। तो प्रायिकता आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। प्रायिकता क्या है? गणित में संभावना का को ही प्रायिकता कहते हैं। संभावना मतलब कोई भी काम होता है तो उसमें उसके होने की संभावना बराबर होती है। जैसे कोई स्टूडेंट एग्जाम दिया, उसके पास और फेल होने की संभावना बराबर है, पास भी हो सकता है फेल भी। सिक्का ऊपर उछाला गया, सिक्का को ऊपर आने की, सिक्का जब उछाला जाएगा तो चित और पट या हेड और टेल आने की संभावना बराबर होती है, कोई भी आ सकता है। इसी तरह से आप लोग देखे होंगे लूडो, लूडो बहुत सारे लोग खेलते हैं। लूडो में एक चौकोर टाइप का एक पासा होता है, इस टाइप का पासा उसको कहते हैं। ये भी आप लोग याद रखेंगे, आगे क्वेश्चन में आएगा। पासा, लूडो में पासा फेंका जाता है, पासा पर एक दो तीन चार पांच छह या तो ये संख्याएं लिखी होती हैं, नहीं तो इस तरह से बने होते हैं, एक दो तीन के लिए ऐसे, चार के लिए ऐसे, पांच के लिए और फिर छह के लिए ऐसे बना होता है। तो देखिए एक से छह तक की संख्या है पांचवें के फलक पर, एक पार्ट को फलक कहते हैं, तो फलक पर ये संख्याएं लिखी होती हैं एक से छह तक। तो जब पासे को उछाला जाता है, फेंका जाता है, तो पासे में एक से छह तक की संख्याओं के ऊपर आने की संभावना भी समान होती है। मतलब एक से छह तक में कोई भी संख्या ऊपर आ सकता है। अब जैसे मान लीजिए अगर हम ये क्वेश्चन पूछते हैं आप लोगों से, तो मान लीजिए ये एक पासा है, उसको फेंकते हैं हम, सात बार। तो सात बार अगर उछाला गया पासा, ये एक होता है, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह संख्याएं उस पर लिखी होती हैं। तो जब सात बार पासा उछाला गया, हम बता रहे हैं इसमें कि एक आया है दो बार, दो आया है एक बार, तीन आया है एक बार, चार आया है एक बार, पांच आया है एक बार। आप लोग जानते हैं पासा जब फेंकेंगे ऊपर तो हर बार एक से छह तक की संख्याएं आने की संभावना बराबर है। तो हम क्वेश्चन पूछते हैं, अगर सात बार हमने फेंका, सात बार, एक आया दो बार, दो आया एक बार, तीन आया एक बार, चार आया एक बार, पांच आया एक बार, तो छह कितने बार आएगा, तो कैसे बताएंगे। सात बार हमने फेंका, ये आया दो बार और एक तीन, एक चार, एक पांच, एक छह, मतलब छह बार इतने इतने आए, तो ये छह कितने बार आएगा, सात बार हमने फेंका है तो मतलब एक ही बार आएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन आप लोग अभी जब सॉल्व करेंगे तो सारी बातें क्लियर होंगी। तो अभी तक ये संभावना में आप लोगों को याद क्या रखना है, हेड टेल, हेड का नाम चित और शीर्ष होता है, टेल का नाम पट और पूंछ होता है। पासा, इस पर एक से छह तक की संख्याएं लिखी होती हैं। हेड और टेल को एच और टी से दिखाया जाएगा, कैपिटल वाला। अब हम लोग एक्सरसाइज 16 का ये देखते हैं। तो देखिए 16 ए का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया है, एक सिक्का कई बार उछाल कर उसके शीर्ष, चित तथा पूंछ पट आने की संख्या निम्नांकित सारणी में लिखी गई है। अपनी अभ्यास पुस्तिका में सारणी में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए शीर्ष और पूंछ दिया है, शीर्ष का मतलब हेड, पूंछ का मतलब टेल, हमने अभी बताया आप लोगों को। तो उसमें क्या किया है देखिए, सिक्का के उछालों की संख्या, चित आने की संख्या, पट आने की संख्या। मतलब क्या कह रहा है, सिक्का को बहुत ज्यादा बार उछाला गया है। इधर सिक्का मान लीजिए 20 बार जब उछाला गया तो चित आया कितने बार, 12 बार, तो पट कितने बार आएगा आप लोग समझ सकते हैं। 20 में से जब 12 चित आया 12 बार तो पट कितने बार आया होगा, 8 बार, पट 8 ही बार आया। 20 बार जब उछाला गया, चित आया 12 बार तो पट आया 8 बार। इसी तरह देखिए सिक्का को जब उछाला गया 30 बार तो 17 बार आया पट, तो आप लोग समझ सकते हैं कितने बार, 13 बार आया चित। 30 बार में से जब 17 बार पट आया तो 13 बार ये आएगा चित। फिर देखिए अब इधर दिया है, यहाँ नहीं दिया, सिक्का कितने बार उछाला गया ये नहीं दिया, दिया है क्या, चित आया कितने बार, 22 बार, और पट आया कितने बार, 18 बार। तो सिक्का कितने बार उछाला गया होगा बताइए। जब चित आने की संख्या 22, पट आने की संख्या 18 है, तो उछाला कितने बार गया, एक बार 22 आया, एक बार 18 आया, मतलब 22 और 18 को जोड़ेंगे तो हो गया 40। मतलब जब सिक्का 40 बार उछाला गया होगा तभी तो 22 बार चित आया और 18 बार पट आया। अब देखिए यहाँ भी वही है, 32 बार चित आया और 28 बार पट आया, तो उछाला कितने बार गया, तो 32 और 28 जोड़ेंगे तो 60 बार। सिक्का जब 60 बार उछाला गया तभी 32 बार ये आया और 28 बार ये आया। इसी प्रकार देखिए ये तो हमने ये ले लिया अंक में, अंक गणित में हमने लिया, प्राकृतिक संख्या जो दिए हुए थे इसमें हमने ले लिया था। यहाँ देखिए अल्जेब्रिक वाले संख्या दिए हुए हैं एन और एम, मतलब सिक्का के उछालों की संख्या एन है, तो आया कितने बार है, चित आया है एम बार, तो पट कितने बार आएगा, ध्यान देंगे। देखिए जैसे मान लीजिए सिक्का जब 20 बार उछाला गया था, 20 बार, तो चित आया था 12 बार, तो हमने ये कैसे निकाला, इस 20 में से हमने 12 को क्या किया था, घटाया था, तब ये निकला था कितना, 8। ध्यान से आप लोग समझेंगे, 20 बार जब सिक्का उछाला गया, चित आया 12 बार, तो हमने 20 में से कुल में से 20 बार, कुल 20 बार उछाला गया, कुल में से हमने एक को घटाया तो हमको दूसरा मिल गया। इसी तरह कुल में से हम लोग एक घटाएंगे तो दूसरा मिलेगा, तो इसमें से इसको कैसे घटाएंगे, तो ऐसे घटाएंगे, इसमें से इसको घटाना है, हमने घटा लिया, देखिए तो यही हो गया। तो इस तरह से ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ 16 ए का। अब हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकंड दिया, एक पासे को कई बार फेंक कर उसके ऊपर आने वाली संख्याएं निम्नांकित सारणी में लिखी गई हैं। अपनी अभ्यास पुस्तिका में सारणी में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए इसमें रिक्त स्थान दिए गए हैं, ऐसे डैश डैश से हमने रिक्त स्थान बनाया है। तो इसमें क्या कह रहा है कि पासे को फेंका गया, इधर पासे फेंके जाने की संख्या है, यहाँ पासे पर इन अंकों की आने की संख्या, मतलब पासे में 1 से 6 तक के अंक होते हैं, ऊपर लिखा हुआ है, तो पासे में ये ऊपर वाले संख्या है, एक से छह तक के जो संख्या है, ये इनके आने की संख्या दी गई है। मतलब देखिए क्या करना है, खाली जगह भरना है। पासा जब फेंका गया पंद्रह बार तो पासे में एक आया दो बार, दो आया तीन बार, तीन आया चार बार, चार आया एक बार, पांच आया एक बार, तो छह कितने बार आया ये पूछ रहा है। तो देखिए पंद्रह बार फेंका गया तो देख लेते हैं कितना आया। देखिए दो तीन पांच चार नौ एक दस एक ग्यारह, मतलब ये कितने बार आया, ग्यारह हुआ, पंद्रह यहाँ है, मतलब पंद्रह में से ग्यारह को जब घटा देंगे तो चार, यहाँ चार भर लेंगे। इसी तरह से देखिए तीस बार पांचा जब फेंका गया तो चार तीन सात पांच बारह छह अट्ठारह, अट्ठारह और चार बाईस, तो यहां पर आप लोग भरेंगे आठ, मतलब आठ बार ये आया होगा। फिर देखिए पैंतालीस, तो सात आठ पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस, तेईस और दस तैंतीस, और पैंतालीस बार फेंका गया तैंतीस हुआ, तो यहां कितना भरेंगे, बारह बार ये आया होगा। फिर देखिए साठ बार जब पासा फेंका गया तो एक आया आठ बार, ये आया इतने बार, तो क्या करेंगे आठ और नौ जोड़ेंगे तो सत्रह, सत्रह और दस सत्ताईस, सत्ताईस और ग्यारह अड़तीस, अड़तीस और बारह। फिर देखिए नब्बे बार पासा फेंका गया, तेरह सत्रह जोड़ेंगे तीस, तीस और बारह बयालीस, बयालीस और चौदह छप्पन, छप्पन और अट्ठारह चौहत्तर, और नब्बे बार फेंका गया है तो सोलह बार ये आया। अब देखिए इधर का हमने पूरा भर लिया है, यहाँ के लिए दिया है कुल पासा फेंके जाने की संख्या में भरना है, तो सबको जोड़ लेंगे, जितना आएगा वो भरेंगे। तो बाईस और अट्ठारह जोड़ेंगे तो चालीस, चालीस और पच्चीस पैंसठ, पैंसठ और बीस पचासी, पचासी और सोलह एक सौ एक और उन्नीस एक सौ बीस बार पासा फेंका गया। तो देखिए ये प्रायिकता बहुत ही इजी चैप्टर है, तो इसको आप लोग ध्यान से समझेंगे। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर थर्ड और फोर्थ दोनों क्वेश्चन दिए हुए हैं। इस अभ्यास में 16 ए में कुल फोर क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो ये 16 का ए आज पूरा कंप्लीट होगा। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन दिया, एक समांगी पासे के 48 बार फेंकने पर प्रत्येक फलक के ऊपर आने की संभावनाओं को समान मान लेने पर ज्ञात कीजिए कि अंक एक दो तीन चार पाँच छह में से प्रत्येक कितने बार आएगा। कह रहा है कि एक समांगी पासे को 48 बार फेंका गया है, तो एक से छह तक की संख्याएँ हर हमेशा बराबर आई हैं, मतलब एक से छह तक की जो संख्याएँ हैं सभी बराबर आई हैं। अड़तालीस बार फेंका गया, सभी बराबर आई हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, जितने बार ये आया उतने बार ये, उतने बार ये, उतने बार सभी। तो इस छह संख्याएँ हैं, छह से हम लोग अड़तालीस में भाग कर देंगे। क्यों भाग करेंगे? तभी तो बराबर बराबर भागों में बटेगा। बांटने के लिए आप लोग जानते हैं भाग करना पड़ता है। तो छह से जब अड़तालीस में भाग करेंगे तो आठ आएगा, मतलब सभी संख्याएँ आठ आठ बार आएँगी, बराबर बार आई हैं तो मतलब आठ आठ बार आएँगे। तो हम लोग लिखेंगे सभी संख्याओं के ऊपर आने की प्रायिकता या संभावना बराबर क्या होगा, 48 बार फेंका गया और कुल संख्याएँ छह हैं, छह में बांटना है 48 को, भाग करेंगे आठ बार में, मतलब सभी संख्याएँ कितने कितने बार आएँगे, आठ बार, यही आंसर हो जाएगा। जब सभी संख्याएँ बराबर बार आई हैं ऊपर तो मतलब आठ आठ बार सभी आएँगी, तभी आठ छह अड़तालीस हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। एक समांगी पासे को चौवन, एक समांगी पासे को चौवन बार फेंकने पर यह पाया गया कि सम अंकों के ऊपर आने की संख्या 25 है, तो ज्ञात कीजिए कि विषम अंकों के ऊपर आने की कुल संख्या कितनी होगी। देखिए चौवन बार फेंका गया तो उसमें से सम संख्याएँ आए हैं 25 बार, तो विषम कितने बार आएँगे, तो क्या करेंगे, चौवन में से 25 को घटा लेंगे। तो हम लोग लिखते हैं विषम अंकों के ऊपर आने की संभावना या प्रायिकता बराबर चौवन बार फेंका गया, चौवन में से सम संख्याएँ आए हैं 25 बार, तो हमको विषम निकालना, चौवन में से 25 बार जब सम आया तो विषम यहां से निकल जाएगा। 25 को इसमें से घटाएंगे तो 29 बार विषम संख्याएं 29 बार आएंगी, ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से ये एक्सरसाइज 16 का ये पूरा कंप्लीट हुआ। अगले पार्ट में आप लोग 16 का बी और उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे।